हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं Eduteria के Test Series से Test-5 के हिंदी मीडियम के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहा हूं। ये सभी क्वेश्चंस आने वाले BPSC 69th PT exam में आप सबको सफल बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। इस बार सीटों की संख्या बहुत ही कम है। ऐसी स्थिति में आप जितना ही ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके एग्ज़ाम देने जाएंगे, उतना ही ज़्यादा एग्जामिनेशन हॉल में आप कंफर्ट फील करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, दादा भाई नौरोजी ने किस वर्ष पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी? तो दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहली बार 1886 की कलकत्ता सेशन की अध्यक्षता की थी। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, वर्ष 1931 को सरदार पटेल की अध्यक्षता में हुए कांग्रेस के सम्मेलन में निम्न में से कौन सा प्रस्ताव पारित नहीं किया गया था? तो मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पारित किया गया था, आर्थिक नीति का प्रस्ताव भी पारित किया गया था, गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन भी किया गया था। तो इसमें से तीनों ही प्रस्ताव पारित किया गया था 1931 के कराची अधिवेशन में। तो उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, राइट ऑप्शन डी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कांग्रेस अधिवेशन विशेषताएं, 1896 कलकत्ता अधिवेशन, धन के निष्कासन का सिद्धांत, ये सही सुमेलित है। 1917 कलकत्ता अधिवेशन, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष नहीं, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष नहीं, प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी श्रीमती एनी बेसेंट, तो ये गलत है। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी सरोजिनी नायडू 1925 के कानपुर अधिवेशन में, तो इस कारण से बी गलत है। 1938 हरिपुरा राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था, ये सही है, इसमें से गलत बी है, सो राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, मांटेग्यू की घोषणा को किसने सूर्यविहीन उषाकाल की उपमा प्रदान की थी? तो twenty second June sorry twenty अगस्त 1917, 20 अगस्त 1917 को जो मांटेग्यू घोषणा आया था उसको बाल गंगाधर तिलक ने सूर्यविहीन उषाकाल की उपमा प्रदान की थी, सो राइट ऑप्शन ए होगा। इस घोषणा पत्र को उदारवादियों ने भारत का मैग्ना कार्टा कहा था, जबकि बाल गंगाधर तिलक ने सूर्यविहीन उषाकाल कहा था। नेक्स्ट, भारत में 22 जून अठारह को पूना में सर्वप्रथम यूरोपियों की राजनीतिक हत्या किसके द्वारा की गई थी? तो चापेकर बंधुओं के द्वारा की गई थी। 22 जून अठारह को पूना में दामोदर चापेकर एवं बालकृष्ण चापेकर ने प्लेग समिति के प्रधान चार्ल्स रैंड एवं लेफ्टिनेंट आयर्स्ट की हत्या कर दी थी। यह भारत में यूरोपीय की प्रथम राजनीतिक हत्या थी, फर्स्ट पॉलिटिकल एसेसिनेशन। तो चापेकर बंधु राइट ऑप्शन सी होगा।
नेक्स्ट, जी सुब्रमण्यम अय्यर के द्वारा निम्न में से किस अखबार का संपादन किया गया था? तो जी सुब्रमण्यम ने स्वदेश मित्रम और द हिंदू का संपादन किया था, इन दोनों का किया था। बंगाली का संपादन किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। तो इसमें से उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, 1878 में पारित वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किस वायसराय ने रद्द कर दिया था? तो लॉर्ड रिपन का कार्यकाल 1880 से चौरासी तक था और लॉर्ड रिपन ने ही अठारह सौ बयासी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को भारतीयों के भारी विरोध के बाद वापस ले लिया था। तो इसमें से लॉर्ड रिपन हो जाएगा right option B. Next, British सरकार अब प्रशासन के रूसी जारशाही तरीके अपनाने पर लगी है। प्रेस का गला घोटने का नतीजा उसके लिए आत्मघाती साबित होगा। उपयुक्त कथन निम्न में से किसका है? तो ये कथन दादा भाई नौरोजी ने लंदन में भारतीय अप्रवासियों की एक सभा को संबोधित करते हुए ये स्टेटमेंट दिया था और ये स्टेटमेंट उस कंटेक्स्ट में था जब पत्रकारिता के लिए बाल गंगाधर तिलक को 18 महीने की सज़ा दी गई थी। उसी के विरोध में दादा भाई नौरोजी ने ये स्टेटमेंट दिया था। सो राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, guilty man of India's partition नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? राम मनोहर लोहिया थे, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, इंडियन लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इंडियन लीग की स्थापना 1875 में शिशिर कुमार घोष के द्वारा की गई थी, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, मद्रास महाजन सभा का गठन किस वर्ष किया गया था? तो मद्रास महाजन सभा का गठन अठारह सौ चौरासी में 16 मई को तीन लोगों के द्वारा सुब्रमण्यम अय्यर, आनंद चार्लू एम एम बी राघवाचारी के द्वारा किया गया था। तो राइट ऑप्शन सी होगा 1884। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापक फिरोज शाह मेहता थे, यह सही है। पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक गोपाल कृष्ण गोखले नहीं थे, जस्टिस रानाडे थे, तो ये गलत है। इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे, ये सही है, गलत है B, so right option B होगा। नेक्स्ट, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन के दौरान अपनाए गए संघर्ष के तरीकों पर विचार कीजिए। समितियों का गठन किया गया था, परंपरागत और लोकप्रिय उत्सवों का उपयोग किया गया था, ये सही है दोनों। राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम चलाए गए थे, ये भी सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो वन टू थ्री तीनों ही है, इसमें वन टू थ्री दिया नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, नीचे दिए गए घटनाक्रमों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट का प्रयोग कर उन्हें कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में। बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था 16 अक्टूबर को, और ये बीपीएससी में पूछा गया है। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन लागू हुआ था। केंद्र सरकार की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण हुआ था 1911 में।
और कांग्रेस का विभाजन हुआ था सूरत अधिवेशन में 1907 में, और मुस्लिम लीग का गठन हुआ था 1906 में। तो इसमें से सबसे पहली जो घटना घटी थी बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में, तो एक होगा सबसे पहले। और सबसे बाद में जो घटना घटी थी राजधानी का स्थानांतरण जो हुआ था, तो सबसे लास्ट में आएगा टू, वन सबसे पहले और लास्ट में आएगा टू। तो इस तरीका से देखें तो बी सही ऑप्शन हो रहा है। नेक्स्ट, सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन किया गया था? तो इनमें से सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा इंडियन एसोसिएशन का गठन किया गया था कलकत्ता में। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, 1907 को कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में उदारवादियों और उग्रवादियों को दो भागों में विभाजित हो जाने का क्या कारण था? आंदोलन के उद्देश्य पर मतभेद, उदारवादी कांग्रेस नेताओं की नीतियां, बहिष्कार की नीति के इस्तेमाल पर मतभेद। उपयुक्त में से एक से अधिक होगा, right option D. Next, Gandhi Irwin समझौतों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। गांधी इरविन समझौते के तहत कांग्रेस ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित किया, ये सही है। कांग्रेस ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, ये भी सही है। ब्रिटिश सरकार सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार सभी कैदियों को रिहा करने को सहमत हो गई थी। सभी कैदियों को रिहा करने पर सहमत नहीं हुई थी। जो हिंसक गतिविधियों में शामिल थे उनको छोड़ने पर रिहा छोड़ने पर सहमत नहीं हुई थी, उनको रिहा करने पर सहमत नहीं हुई थी। वैसे राजनीतिक कैदी जो अहिंसक गतिविधियों में ही शामिल रहे थे उनको रिहा करने पर सहमत हो गई थी, सभी कैदियों को नहीं। तो इस कारण से ये थर्ड स्टेटमेंट गलत है। तो इसमें से उपयुक्त में से कौन सा कथन असत्य है? तो तीसरा स्टेटमेंट असत्य है, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन नहीं किया गया था? तब बलिया में समानांतर सरकार का गठन किया गया था, तामलुक में भी किया गया था, सतारा में भी किया गया था, झांसी में नहीं किया गया था। तो केवल दो होगा, right option A. Next question, cabinet mission 1946 के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। इसे भारतीयों को सत्ता सौंपने की शर्तों के बारे में बातचीत करने के लिए भेजा गया था। इस मिशन ने भारत में दो स्तरों वाली एक संघीय योजना का प्रस्ताव किया। इसके आधार पर जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में एक अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? तो उपयुक्त में से मोर देन वन होगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ाद हिंद फौज के निम्नलिखित में से किस अवसर पर लाल किला का मुकदमा नहीं चलाया गया था? तो लाल किला का मुकदमा चलाया गया था जनरल शाहनवाज पे, जीएस ढिल्लों पे, जनरल प्रेम सहगल पे चलाया गया था, जनरल मोहन सिंह पे नहीं चलाया गया था। तो इसमें से केवल एक हो जाएगा, right option B.
नेक्स्ट, 18 फरवरी 1946 की शाही नौसेना के विद्रोह का प्रारंभ किस स्थान से हुआ था? तो शाही नौसेना के विद्रोह का प्रारंभ बॉम्बे के एक नौसैनिक प्रशिक्षण पोत एनएस तलवार के नौसैनिकों के द्वारा किया गया था। एनएस तलवार के नौसैनिकों के द्वारा किया गया था। तो बम्बई हो जाएगा राइट ऑप्शन ए। नेक्स्ट, किस तिथि की मध्यरात्रि को रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू ने नया तिरंगा झंडा फहराया तथा स्वतंत्रता की घोषणा का प्रस्ताव पढ़ा था? तो वो था थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1929, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर सेशन के दिन। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना निम्न निम्न में से किसने की थी? तो इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने 1936 में की थी। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां को फांसी किस षड्यंत्र केस में दी गई थी? तो काकोरी षड्यंत्र केस में दी गई थी। दरअसल में अगस्त 1925 में क्रांतिकारियों ने लखनऊ के पास काकोरी गांव में चलती ट्रेन से सरकारी खजाने को लूट लिया था और इस केस में राम प्रसाद बिस्मिल एवं अशफाक उल्ला खां सहित चार लोगों को फांसी दी गई थी। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, असहयोग आंदोलन को औपचारिक तौर पर किस स्थान पर स्थगित किया गया था? तो 5 फरवरी 1922 को हुए चौरी चौरी चौरा के हिंसक कांड से दुखित होकर के महात्मा गांधी ने 12 फरवरी 1922 को कांग्रेस के बारदोली बैठक में असहयोग आंदोलन को वापस लेने की यानी स्थगित करने का प्रस्ताव औपचारिक रूप से पारित किया था। तो इसमें से बारदोली हो जाएगा राइट ऑप्शन बी। नेक्स्ट, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम ब्रिटिश संसद द्वारा कब पारित किया गया था? तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 4 जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद में पेश किया गया था और उस बिल को 15 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हाउस ऑफ कॉमन्स से पारित कराया गया और 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हाउस ऑफ लॉर्ड से पारित कराया गया और उस विधेयक पे यानी उस बिल पे 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सम्राट ने हस्ताक्षर किए। इस कारण से वो एक्ट बना 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव का आलेख किसने लिखा था? तो 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पेश किया गया था और उस प्रस्ताव का आलेख स्वयं महात्मा गांधी जी ने नेहरू जी और अन्य सहयोगियों के साथ मिल करके तैयार किया था। तो इसमें से महात्मा गांधी होगा राइट ऑप्शन बी।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने कहा था कि कांग्रेस केवल विशिष्ट वर्ग सूक्ष्म जनसंख्या का ही प्रतिनिधित्व करती है? तो ये बातें कही थी लॉर्ड डफरिन ने, और लॉर्ड डफरिन के टाइम में ही इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन किया गया था 28 दिसंबर 1885 को। राइट ऑप्शन सी होगा। भारत माता सोसाइटी नामक क्रांतिकारी संस्था का गठन निम्न में से किसने किया था? तो भारत माता सोसाइटी नामक क्रांतिकारी संस्था का गठन अम्बा प्रसाद और अजीत सिंह ने मिल करके किया था। तो इसमें से उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, राइट ऑप्शन डी। जनवरी 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो जनवरी 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना इलाहाबाद में सी आर दास एवं मोतीलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। तो इसमें से कोई नहीं होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी। नेक्स्ट, 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस अधिनियम में गवर्नर जनरल की परिषद में 6 से 12 सदस्यों की वृद्धि की गई, जिनका कार्यकाल 2 वर्ष निर्धारित किया गया। यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इस अधिनियम में उपबंध किया गया कि भारतीय विधानमंडल द्वारा पारित प्रत्येक प्रस्ताव पर सपरिषद भारत सचिव के माध्यम से महारानी की स्वीकृति आवश्यक होगी। ये बिल्कुल सही है। उपयुक्त में से उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है? तो दोनों ही कथन सही है, 1 व 2, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, प्रस्तावना में वर्णित संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द से अभिप्राय है ऐसी व्यवस्था जहां भारतवर्ष किसी भी आंतरिक अथवा बाह्य सत्ता से पूर्ण रूप से स्वतंत्र हो, ये सही है। ऐसी व्यवस्था जहां भारतवर्ष आंतरिक रूप से पूर्ण स्वतंत्र हो किंतु बाह्य रूप से प्रभावित हो, नहीं, ये गलत है। ऐसी व्यवस्था जहां भारतवर्ष आंतरिक तथा बाह्य सत्ता से प्रभावित हो, बिल्कुल नहीं, ये गलत है। तो इसमें से ए स्टेटमेंट सही है, सो राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, समता संबंधी अधिकारों के बावजूद राज्य को निम्नलिखित में से किस वर्ग के संबंध में विशेष प्रावधान करने की शक्ति है? महिलाओं के संबंध में, बच्चों के संबंध में, पिछड़ी जातियों के संबंध में, एस सी एस टी के संबंध में। तो इनमें से सभी सही है, उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। और इसी के बेस, बेसिस पे रिजर्वेशन दिया जाता है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने हेतु राज्य द्वारा कौन से प्रयास किए जाने का उल्लेख है? राष्ट्रों के बीच न्यायसंगत और सम्मानपूर्ण संबंधों को बनाए रखने का, ये सही है। अंतर्राष्ट्रीय विवादों को मध्यस्थता द्वारा निपटाने के लिए प्रोत्साहन देने का, ये भी सही है। संगठित लोगों के एक दूसरे से व्यवहार में अंतर्राष्ट्रीय विधि और संधि बाध्यताओं के प्रति आदर बढ़ाने का, ये भी सही है। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन की पहचान कीजिए।
राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र कार्यकाल समाप्ति से पूर्व उपराष्ट्रपति को दे सकता है, ये सही है। मृत्यु, त्यागपत्र या पद से हटाए जाने की स्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर तब तक काम करता है जब तक नए राष्ट्रपति का चुनाव न हो जाए, यह भी सही है। राष्ट्रपति का पद रिक्त होने के तीन माह की अवधि बीतने से पूर्व राष्ट्रपति चुनाव हो जाना चाहिए। तीन माह की अवधि नहीं, छः माह की अवधि बीतने के पूर्व राष्ट्रपति का चुनाव हो जाना चाहिए। ये स्टेटमेंट गलत है और हमें चूज करना है गलत स्टेटमेंट, असत्य कथन को ही चुनना है, इस कारण से सी स्टेटमेंट गलत है, सो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन राज्यसभा की शक्तियों में सम्मिलित नहीं है? यह समान विधेयकों पर विचार कर उन्हें पारित करती है तथा धन विधेयकों में संशोधन प्रस्तावित करती है, ये सही है। यह संवैधानिक संशोधन को पारित करती है, ये भी सही है। यह राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के चुनाव में भागीदारी करती है, ये भी सही है। तीनों ही स्टेटमेंट सही है और हमें चुनना है सम्मिलित नहीं है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, संसद के सदस्य किसके माध्यम से कार्यपालिका के सदस्यों पर नियंत्रण रखते हैं? पूरक प्रश्न पूछकर नियंत्रण रखते हैं, कार्य स्थगन प्रस्ताव लाकर इस इसके माध्यम से भी नियंत्रण रखते हैं, ध्यान आकर्षण की सूचना देकर, ये भी सही है। विभिन्न संसदीय समितियों के माध्यम से भी नियंत्रण रखते हैं, तो ये चारों ही सही है। यानी चारों ही जो स्टेटमेंट दिए गए हैं इसके माध्यम से संसद के सदस्य कार्यपालिका के सदस्यों पर नियंत्रण रखते हैं, तो इसमें से एक दो तीन चार हो जाएगा, तो उपरोक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस निम्नलिखित में से किस स्तर पर होती है? तो किसी भी विधेयक के लिए फर्स्ट रीडिंग में विधेयक को पेश करने के लिए सदन के पटल पर रखने के लिए, पेश करने के लिए सदन की अनुमति मांगी जाती है फर्स्ट रीडिंग में, यानी प्रथम वाचन में। सेकेंड रीडिंग यानी द्वितीय वाचन में दो अवस्थाएं होती है। प्रथम अवस्था में विधेयक को विस्तृत चर्चा के लिए प्रवर समिति को सौंप दिया जाता है तथा दूसरी अवस्था में विधेयक को विधेयक की अलग अलग धाराओं पर आम बहस होती है जिसमें संशोधन प्रस्तावित होता है। और तृतीय वाचन यानी थर्ड रीडिंग में अंतिम स्वीकृति के लिए विधेयक पर चर्चा होती है। तो इसमें से सेकंड वाचन हो जाएगा, सेकंड वाचन यानी second reading, right option C होगा। नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल की अंतिम बैठक और अगले सत्र की पहली बैठक के बीच अंतराल कितने समय से अधिक नहीं होनी चाहिए? छः माह से अधिक नहीं होने चाहिए, मतलब बैठक एटलीस्ट एक साल में दो बार होनी चाहिए, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, संविधान की व्याख्या से संबंधित विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लाए जा सकते हैं। इसके मौलिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत, इसके अपीलीय क्षेत्र क्षेत्राधिकार के अंतर्गत, राइट ऑप्शन अपीलेट जुरिस्डिक्शन के अंतर्गत, राइट ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक, सूची दो, इसमें यदि साइबर कानून की बात करें तो साइबर कानून अवशिष्ट विषय के अंतर्गत आता है, तो जो ही हम डी का फोर करेंगे तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, डी का फोर ए ऑप्शन, यानी ए का टू हो जाएगा, बंदरगाह जो केंद्रीय सूची के अंतर्गत आता है, और बी का थ्री यानी जेल खाना जो है राज्य सूची के अंतर्गत आता है, और सामानों में मिलावट समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, यानी सी का वन हो जाएगा और डी का तो फोर होगा ही, यानी ए का टू, बी का थ्री, सी का वन एंड डी का फोर, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, ग्राम सभा के कार्यों के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार करें। यह ग्राम पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोक सकती है, ये सही है। इसके साथ ही पैसों का दुरुपयोग एवं गलत काम न हो इसकी निगरानी करना भी ग्राम सभा का ही कार्य है, ये भी सही है। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, एक व दो, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में महानगर योजना समिति यानी मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी भारतीय संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत गठित होती है, ये बिल्कुल सही है। महानगर क्षेत्र की घोषणा राज्यपाल द्वारा की जाती है, ये भी सही है। महानगर योजना समिति यानी मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी संबंधित महानगर क्षेत्र के लिए विकास योजना तैयार करती है, ये भी सही है। उस महानगरीय क्षेत्र में सरकार की प्रायोजित योजनाओं को लागू करने का पूर्ण दायित्व पूरा करती है, ये भी सही है। तो इसमें से चारों ही स्टेटमेंट सही है। तो उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है? तो उसमें से वन टू थ्री फोर सभी सही है, तो वन टू थ्री फोर नहीं दिया हुआ है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त आयोग का के कार्य हैं। भारत की संचय निधि से धन निकालने की अनुमति देना, ये वित्त आयोग का कार्य नहीं है। प्राप्त करों के भागों को राज्यों के बीच में बांटना, ये सही है। सहायता अनुदान के लिए राज्यों के आवेदन पर विचार करना, ये सही है। संघ तथा राज्य सरकारें बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही है या नहीं, इसकी देख देख रेख करना तथा उस पर रिपोर्ट देना, ये वित्त आयोग का कार्य नहीं है। तो इसमें से वन एंड फोर गलत है और टू एंड थ्री सही है, तो केवल two and three right option B होगा। नेक्स्ट, निम्न संविधान संशोधन में से किस एक के द्वारा पहली बार संविधान में दल बदल विरोधी प्रावधान किया गया था? तो वो था forty second constitutional amendment act 1985। तो बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम था। उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, युकाटन चैनल किन दो देशों के बीच में स्थित है? तो युकाटन जल संधि, जिसको युकाटन चैनल भी कहा जाता है, ये है मैक्सिको और क्यूबा के बीच में एक जल संधि है, राइट ऑप्शन ए होगा।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से दक्षिण अमेरिका का कौन सा देश प्रशांत महासागर व अटलांटिक महासागर दोनों से सीमा बनाता है? तो वो है कोलंबिया। राइट ऑप्शन ए होगा। ब्लू नील और व्हाइट नील नदी आपस में कहाँ मिलती है? तो ब्लू नील इथोपिया के ताना झील के पास से निकलती है, जबकि व्हाइट नील जो है ये युगांडा में विक्टोरिया झील के पास से निकलती है और उत्तर की ओर बहती है। ये दोनों नदी सूडान में सूडान में खार्तूम नदी से एक दूसरे से मिल जाती है, सॉरी खार्तूम नामक जगह पे एक दूसरे से मिल जाती है, सूडान के खार्तूम नामक जगह से मिल जाती है। तो खार्तूम होगा राइट ऑप्शन ए। तो ब्लू नील और व्हाइट नील नदी आपस में कहाँ पे मिलती है? ये आपस में मिलती है सूडान के खार्तूम में। ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा बालू निर्मित मरुभूमि क्षेत्र रब अल खली। रब अल खली का मतलब होता है खाली जगह। मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो रब अल खली में आता है सऊदी अरब का भी कुछ क्षेत्र शामिल है, ओमान का भी शामिल है और यमन का भी शामिल है, तीनों ही का शामिल है। तो उपयुक्त में से एक से अधिक राइट ऑप्शन डी होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से नीचे दिए गए द्वीपों में कौन सा सबसे बड़ा द्वीप है? तो वर्ल्ड में सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है क्षेत्रफल की दृष्टि से। सेकंड पे आता है New Guinea, New Guinea second पे आता है और बोर्नियो थर्ड पे आता है और मेडागास्कर फोर्थ पे आता है। तो यदि क्षेत्रफल की दृष्टि से नीचे दिए गए द्वीपों में कौन सा सबसे बड़ा है, तो वर्ल्ड में सबसे बड़ा जो द्वीप है वो है ग्रीनलैंड। तो यदि वर्ल्ड में चूज करना हो तो उपरोक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, तो उस केस में डी ऑप्शन होगा। और यदि इन तीनों में से चुनना हो तो इन तीनों में से सबसे बड़ा क्षेत्रफल है न्यू गिनी का, तो इस कारण से ए होगा, या तो ए होगा या डी होगा। नेक्स्ट, क्राकाटोआ ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो यह इंडोनेशिया में स्थित है, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, काराकोरम दर्रा, उमलिंगला, चांगला, थांगला, खारदुंगला और जोजिला किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये सभी लद्दाख में स्थित है, राइट ऑप्शन सी होगा। पंचमलाई पर्वत और जवादी पर्वत भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर सैडल पीक स्थित है, तो सैडल पीक उत्तरी अंडमान में स्थित है, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, एशिया में स्थित निम्नलिखित देशों को उत्तर से दक्षिण क्रम में सजाएं, तो इसमें से म्यांमार, मलेशिया, कंबोडिया और थाईलैंड में सबसे उत्तर में आ जाए, सबसे दक्षिण में आएगा मलेशिया और सबसे उत्तर में आएगा म्यांमार, तो इस कारण से बी और सी ऑप्शन सही बन रहा है। तो अब देखते हैं, सबसे उत्तर में है म्यांमार, उसके बाद में है थाईलैंड, उसके बाद में थाईलैंड, देन कंबोडिया और सबसे लास्ट में मलेशिया। तो म्यांमार यानी एक चार तीन दो, एक चार तीन दो राइट ऑप्शन बी होगा। यानी सबसे उत्तर में है म्यांमार, उसके बाद उससे दक्षिण में थाईलैंड और उससे दक्षिण में कंबोडिया और उससे दक्षिण में मलेशिया है। नेक्स्ट, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनावरण है? तो बिहार में कुल वनावरण है सात हज़ार तीन सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर, यानी तिहत्तर सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर है, जो बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का सात दशमलव आठ चार प्रतिशत है। सात दशमलव आठ चार प्रतिशत राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वृक्षावरण का क्षेत्र है। तो बिहार में वृक्षावरण है तेईस सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर और ये कुल बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का two point four eight percent, दो दशमलव चार आठ प्रतिशत है। तो तेईस सौ इकतालीस, तेईस सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर, इसमें से कोई नहीं होगा, राइट ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से किस सागर की तटरेखा नहीं है? तो काला सागर की तटरेखा है, अजोव सागर की भी तटरेखा है, लेकिन सरगासो सागर जो है ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में है, ये समुद्र में ही समुद्र है और इसकी कोई तटरेखा नहीं है। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, बिहार बजट 2023-24 के अनुसार मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना के तहत वित्त वर्ष 2023-24 के लिए कितनी धनराशि का आवंटन किया गया है? तो 250 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है, राइट ऑप्शन सी होगा। और इस 250 करोड़ रुपए का यूज कहाँ पे होगा? तो योजना के तहत संबंधित प्रक्षेत्र के महिलाओं को सरकार की तरफ से 10 लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा, जिसमें 5 लाख रुपये ब्याज मुक्त ऋण होगा, जिसे 7 वर्षों में चौरासी समान किस्तों में चुकाना होगा और बाकी 5 लाख जो है वो विशेष प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत अनु अनुदान या सब्सिडी के रूप में होगा। तो 10 लाख रुपए का लोन दिया जाएगा, जिसमें 5 लाख पे इंटरेस्ट देना होगा, 5 लाख पे वो सब्सिडी के रूप में होगा। नेक्स्ट, बिहार बजट 2023-24 के अनुसार सर्वाधिक खर्च निम्नलिखित में से किस विभाग पर किया जाएगा? तो शिक्षा पर किया जाएगा। शिक्षा पर कुल जो आवंटन है वो है बाईस हज़ार दो सौ दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपये का आवंटन हुआ है। राइट ऑप्शन ए होगा, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार दो सौ करोड़ थ्री फाइव, लगभग बाईस हज़ार दो सौ करोड़ रुपये का हुआ है आवंटन।
नेक्स्ट, बिहार बजट 2023-24 के अनुसार अनुमानित राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का कितना प्रतिशत है? तो जीएसडीपी का 2.98%, दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत, राइट ऑप्शन बी होगा। बिहार बजट 2023-24 के अनुसार कुल अनुमानित व्यय कितना है? तो कुल अनुमानित व्यय है दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी दशमलव चार करोड़ रुपये। राइट ऑप्शन सी होगा, दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी दशमलव चार करोड़ रुपये। नेक्स्ट, बिहार बजट 2023-24 में वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगाने वालों को होल्डिंग टैक्स में कितने प्रतिशत छूट का प्रावधान किया गया है? पाँच प्रतिशत का प्रावधान किया गया है छूट का, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, बिहार बजट 2023-24 के अनुसार राज्य के कुल कितने अस्पतालों को मॉडल अस्पतालों के रूप में बनाया जाएगा? तो 21 अस्पतालों को, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार सकल राज्यगत मूल्यवर्धन में जीवीए में सेवा क्षेत्र का योगदान कितना है? तो साठ दशमलव सात प्रतिशत है सेवा क्षेत्र का, टर्शियरी सेक्टर का, सर्विस सेक्टर का। जबकि प्राइमरी सेक्टर का योगदान है इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत, twenty one point two percent, and secondary sector का योगदान है एटीन पॉइंट वन परसेंट यानी अठारह दशमलव एक प्रतिशत। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021-22 में प्रति व्यक्ति निवल राज्य घरेलू उत्पाद कितनी रही? तो तीस हज़ार सात सौ उनासी रुपये रही थी, तीस हज़ार सात सौ उनासी रुपये, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021-22 में बिहार सरकार के कुल देनदारी में कितना प्रतिशत लोक ऋण, ऋण का रहा है? तो इक्यासी दशमलव एक प्रतिशत, इतना ज़्यादा, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, जैविक कॉरिडोर योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है, ये चुनना है। इसके अंतर्गत गंगा के किनारे वाले जिले आते हैं, ये सही है। इसका क्रियान्वयन वर्ष 2019-20 से किया जा रहा है, ये भी सही है। इसे बिहार के कुल 11 जिलों में लागू किया जाएगा, 11 जिलों में नहीं 13 जिलों में लागू किया जाएगा, तो इस कारण से सी गलत है, सो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार पिछले पाँच वर्षों के दौरान 2017-18 से 2021-22 कृषि और संबद्ध क्षेत्र यानी एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर में, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार किस राज्य की अर्थव्यवस्था भारत में तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है? तो बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार आंध्र प्रदेश की अब अर्थव्यवस्था भारत में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है। आंध्र प्रदेश का विकास दर रहा है 11.4%, 11.4% सबसे ज़्यादा। सेकेंड स्थान पे आता है राजस्थान, यहाँ का विकास दर रहा है 11.04%।
और थर्ड पे Bihar ten point nine eight percent, ten point nine eight percent विकास दर रहा है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे बी होगा, सबसे ज़्यादा विकास दर रहा है आंध्र प्रदेश का। साइंस का क्वेश्चन नंबर वन है, नील हरित शैवाल में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। तो नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते हैं और प्रोकैरियोटिक सेल्स उस सेल्स को कहा जाता है जिसके अंदर क्लियरली डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। इसके साथ ही क्लियरली डिफाइंड न्यूक्लियस तो नहीं होता है, इसके साथ ही गोल्जी काय भी नहीं होता है यानी गोल्जी बॉडी नहीं होता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी नहीं होता है, लाइसोसोम नहीं होता है, हरित लवक यानी क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है और माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है। इसमें क्लोरोप्लास्ट तो नहीं होता है लेकिन क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल होने की वजह से इसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी होती है यानी फोटोसिंथेसिस भी होता है, लेकिन लवक में नहीं होता है, आंतरिक झिल्लियों में होता है, इनर मेम्ब्रेन्स में होता है। राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृतोपजीवी कवक यानी सेप्रोफाइटिक एल्गी क्या होते हैं? सेप्रोफाइटिक एल्गी है तो यदि कवक की बात करें, फंगी की बात करें तो ये तीन तरीका का होता है, तीन टाइप्स का होता है। सबसे पहला है सहजीवी यानी सिम्बायोटिक, दूसरा है परजीवी यानी पैरासिटिक पैरासाइटिक और तीसरा है मृतोपजीवी यानी सेप्रोफाइटिक फंगी। तो इसमें से सिम्बायोटिक यानी सहजीवी फंगस क्या होता है? ऐसा फंगस जिसके जिसमें सिम्बायोटिक रिलेशन पाया जाता है, जैसे लाइकेन। लाइकेन जो है blue green algae and fungus के बीच का एक सिम्बायोटिक रिलेशन है, जिसमें फंगी जो है वो एल्गी को शेल्टर प्रोवाइड करता है और बदले में एल्गी जो है फोटोसिंथेसिस के बाद कार्बोहाइड्रेट यानी भोजन बना करके ये फंगी को प्रोवाइड करता है। तो इस तरीक़ा से यह एक सिम्बायोटिक रिलेशन है। तो लाइकेन किस में आ जाएगा? सिम्बायोटिक फंगी में आ जाएगा। दूसरे तरीका का है परजीवी यानी पैरासिटिक। ये उस तरीका के कवक है जो अपना भोजन जंतुओं एवं पौधे के जीवित ऊतकों यानी जीवित सेल्स से प्राप्त करता है, जीवित ऊतक यानी लिविंग टिश्यू से प्राप्त करता है और इसके अंतर्गत आता है ऑस्टिलागो एवं पिक्सीनिया। तो पिक्सीनिया क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पैरासिटिक फंगी। तीसरे टाइप का है मृतोपजीवी यानी सेप्रोफाइटिक फंगी और ये जो है हमेशा अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थों यानी डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से अपना भोजन प्राप्त करता है और इसके अंतर्गत आता है मोर्चेला, पेंसिलियम, Penicillium, Rhizopus, Aspergillus. तो मोर्चेला जो हो जाएगा ये आ जाएगा सेप्रोफाइटिक फंगी के अंतर्गत यानी मृतोपजीवी कवक के अंतर्गत, तो इसमें से राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से मिलान करें एवं कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनें। इसमें से चूषण मूल यानी सकिंग रूट्स, सकिंग रूट से क्या होता है, जैसे अमर बेल का एग्जाम्पल लेते हैं। अमर बेल में, अमर बेल किसी दूसरे पौधे पे रहता है, किसी दूसरे पेड़ पे चढ़ करके रहता है, और अमर बेल के जो रूट्स होते हैं जिस पेड़ पे ये रहता है उस पेड़ के अंदर घुसे हुए रहते हैं। घुसे हुए इसलिए रहते हैं क्योंकि उसी से, उस पेड़ से ये अपना भोजन प्राप्त करते हैं, और उसी रूट्स को जो दूसरे पेड़ के अंदर घुसा हुआ रहता है उसको सकिंग रूट्स यानी चूषण मूल कहा जाता है। तो ये किसके अंतर्गत अंदर पाया जाता है, अमर बेल के अंतर्गत पाया जाता है ये। तो बी का हो जाएगा वन। दूसरा है न्यूमेटाफोर। न्यूमेटाफोर दलदली स्थानों में पाए जाने वाले जो पौधे हैं, जैसे सुंदरी हो गया, तो इसके जो रूट्स होते हैं, इसके रूट्स के अंदर से एक विशेष टाइप के रूट्स निकले हुए रहते हैं जिसको न्यूमेटाफोर कहा जाता है। तो सुंदरी का हो जाएगा न्यूमेटाफोर, ए का टू। और भूमिगत तना, भूमिगत तना मतलब अंडरग्राउंड स्टेम, तो जैसे ओनियन हो गया, प्याज हो गया, लहसुन हो गया, आलू हो गया, केला हो गया, अदरक, हल्दी, इस तरीके के पौधे के जो जड़ होते हैं तने से निकले हुए होते हैं। इनका जो तना होता है वो ज़मीन के अंदर रहता है, ग्राउंड के अंदर रहता है, इस कारण से इसको कहा जाता है भूमिगत तना। तो प्याज हो जाएगा, प्याज का हो जाएगा भूमिगत तना। चौथा है स्वांगीकारक मूल यानी एसिमिलेटरी रूट्स। तो जैसे सिंघाड़ा दिया हुआ है, सिंघाड़ा के जो रूट्स हैं वो तने से निकल करके चारों तरफ फैल जाते हैं, जिसको एसिमिलेटरी रूट्स कहा जाता है। तो सी का हो जाएगा स्वांगीकारक मूल यानी एसिमिलेटरी रूट्स, सी का फोर हो जाएगा। तो इस तरीका से हम देखें तो टू वन फोर थ्री यानी ए का टू, बी का वन, सी का फोर एंड डी का थ्री, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप मृदुतक यानी पैरेन्काइमा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह एपिडर्मिस के रूप में पौधों का संरक्षण करता है, ये सही है। यह पौधों में उत्सर्जित पदार्थ जैसे गोंद, रेजिन, टेनिन आदि को भी संचित करता है, ये भी सही है। यह पौधे को यांत्रिक सहारा यानी मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, नहीं, यह पौधे को यांत्रिक सहारा मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड नहीं करता है। कॉलेनकाइमा यानी स्थूल कोण उत्तक, कॉलेनकाइमा जिसको कहा जाता है, वो पौधे को यांत्रिक सहारा यानी मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। तो तीसरा गलत हो गया, सो एक और दो राइट ऑप्शन ए होगा। एंडोल एसिटिक एसिड निम्न में से किस हार्मोन का उदाहरण है? तो यह ऑक्सिन हार्मोन का उदाहरण है। और ऑक्सिन क्या है? एक ग्रोथ रेगुलेटर हार्मोन है। और ऑक्सिन हार्मोन जो है ये जड़ों की वृद्धि को नियंत्रित करता है एवं बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायता करता है। जिब्रेलिन, जिब्रेलिन जो है ये सीड यानी बीज के सुसुप्तावस्था यानी डोरमेंसी को भंग करके उसको अंकुरित करवाने में हेल्प करता है, यानी जर्मिनेट करवाने में हेल्प करता है। साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन जो है ये सेल डिवीजन में हेल्प करता है, यानी सेल डिवीजन के लिए जिस हार्मोन की आवश्यकता होती है वो है साइटोकाइनिन। एब्सिसिक अम्ल, एब्सिसिक एसिड, ये पौधों के वृद्धि को रोकता है, यानी ग्रोथ को ये रोकता है। सो इसमें से राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणीसम पोषण के महत्वपूर्ण चरणों का शुरू से अंत तक क्रम निम्न में से हो सकता है। टेंथ क्लास के एनसीईआरटी में एक चैप्टर है जैव प्रक्रम यानी लाइफ प्रोसेसेस, उसमें वहाँ ये डायग्राम दिया हुआ है और वहाँ से मैं इसे लिया हूँ। इसमें इसमें ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम को डिस्क्राइब किया गया है उस चैप्टर में। तो सबसे पहले फूड जो है ये अंदर आता है, मुंह से अंदर होता है, और सलाइवरी ग्लैंड से आ, सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा स्रावित होता है यानी लार निकलता है, और उस लार में सलाइवरी एमाइलेज पाया जाता है, और सलाइवरी जो एमाइलेज है वो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है। तो इस तरीक़ा से हम देखें तो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन हमारे मुंह से ही शुरू हो जाता है। तो मुंह से होते हुए भोजन एसोफेगस यानी आहार नली से होता हुआ स्टोमक में आता है। स्टोमक में आता है तो स्टोमक में हाइड्रोक्लोरिक, स्टोमक से जुड़ा हुआ रहता है गैस्ट्रिक ग्लैंड, और गैस्ट्रिक ग्लैंड से हाइड्रोक्लोरिक एसिड स्रावित होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ ही यहाँ से म्यूकस भी निकलता है और एक प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम जो है पेप्सिन भी स्रावित होता है। तो तीन चीज़ें, hydrochloric acid, protein digestive enzyme pepsin और म्यूकस। तो इसमें से हाइड्रोक्लोरिक एसिड भोजन को एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है। जब मीडियम एसिडिक रहेगा तब ही ये पेप्सिन जो है प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम काम कर पाता है, यानी इसको पेप्सिन को एक्टिवेट करने के लिए मीडियम का एसिडिक होना ज़रूरी है, जो कि एच सी एल प्रोवाइड कर देता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोवाइड कर देता है। और म्यूकस, म्यूकस का क्या काम है? म्यूकस जो है एसिड से स्टोमक के लाइनिंग को बचाता है। यदि म्यूकस नहीं रहे तो स्टोमक का जो इनर लाइनिंग है उसका क्षरण हो सकता है और उसमें खराबी आ सकती है, तो म्यूकस ये काम करता है। उसके बाद में भोजन जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है।
और पैनक्रियाज से जो तीन तरीका का एंजाइम स्रावित होता है, ताल, trypsin, amylase and lipase. Trypsin protein का डाइजेशन करवाता है, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करवाता है और लाइपेज फैट का डाइजेशन करवाता है। ये प्रोटीन का डाइजेशन, ये कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन और ये फैट का डाइजेशन करवाता है। और इन तीनों एंजाइम के प्रेजेंस में भोजन का, फूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट डाइजेशन होने के बाद में ये क्या होता है, ब्लड के द्वारा ये एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। जो भी न्यूट्रिएंट्स है एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं, हर एक सेल्स के पास जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में वहाँ पे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्शन होता है और रेस्पिरेशन का जो रिएक्शन होता है और उसके बाद में वहाँ पे एटीपी के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है। जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो आगे बढ़ता है, लार्जर इंटेस्टाइन में जाता है और लार्जर इंटेस्टाइन में जो एक्स्ट्रा वाटर है, लार्जर इंटेस्टाइन के वाल द्वारा उस वाटर को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। फिर अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो बाहर निकल जाता है, उसका उत्सर्जन हो जाता है। तो मतलब ये रहा कि सबसे पहले फूड का इंजेशन हुआ, मतलब अंदर आया, उसके बाद में उसका डाइजेशन हुआ, अंदर ये एसोफेगस से होता हुआ स्टोमक में गया, स्टोमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में गया और उसके बाद में तब इसका एब्जॉर्प्शन हुआ, यानी न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो गए ब्लड के, ब्लड से, और उसके बाद में इसका स्वांगीकरण यानी एसिमिलेशन हुआ, मतलब एनर्जी एटीपी के फॉर्म में रिलीज हुई रिएक्शन के बाद में, और सबसे बाद सबसे लास्ट में एक्सक्रीशन हुआ, इसका बहिष्करण हुआ। तो इस तरीक़ा से हम देखें तो सबसे पहले अंतर्ग्रहण हुआ, उसके बाद में डाइजेशन, उसके बाद में एब्जॉर्प्शन, उसके बाद में स्वांगीकरण यानी एसिमिलेशन, उसके बाद में बहिष्करण यानी एक्सक्रीशन हुआ। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे सी होगा। नेक्स्ट, टोकोफेरॉल निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन ए का नाम रेटिनॉल है, विटामिन डी का नाम कैल्सीफेरॉल है और विटामिन ई का नाम टोकोफेरॉल होता है। तो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, मानव शरीर के किस पाचक रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है? तो पैनक्रियाटिक जूस यानी अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। इसमें ताल, trypsin, amylase and lipase enzymes होते हैं जो भोजन का कंप्लीट डाइजेशन करवाते हैं। इस कारण से इसको पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। राइट ऑप्शन बी होगा। मानव शरीर में दृष्टि एवं श्रवण शक्ति पर नियंत्रण के लिए जिम्मेदार कौन होता है? तो वो होता है मिड ब्रेन। मिड ब्रेन के दो भाग होते हैं, यानी मध्य मस्तिष्क के दो भाग होते हैं। एक तो है, पहला है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना, और दूसरा होता है सेरिब्रल पेडंकल। तो ये दोनों ही मिड ब्रेन के ही भाग हैं। और कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना मध्य मस्तिष्क का ऊपरी भाग होता है और यही यानी कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो मध्य मस्तिष्क का ऊपरी वाला भाग होता है, ये दृष्टि एवं श्रवण शक्ति पर नियंत्रण करने का कार्य करता है, यानी विजन एंड हियरिंग को कंट्रोल करता है। और दूसरा हो गया सेरिब्रल पेडंकल। सेरिब्रल पेडंकल जो है वो सेरिब्रल कॉर्टेक्स को मस्तिष्क के अन्य भागों तथा मेरुरज्जु यानी स्पाइनल कॉर्ड से जोड़ता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा रोग वायरस जनित रोग है? तो खसरा यानी मीजल्स जो है ये वायरस से होता है। मोरबेली वायरस नामक जो वायरस है उसी की वजह से खसरा यानी मीजल्स होता है, तो ये वायरल डिजीज है। ये पोलियो, पोलियो तो वायरस से होता ही है, वायरल डिजीज है ही। और गंजापन, गंजापन जो है ये वायरस से नहीं होता है, ये टेनिया कैपिटिस, टेनिया कैपिटिस नामक एक कवक यानी फंगस है, उसकी वजह से ये गंजापन होता है। तो इसमें से सी जो है ये नहीं होगा, लेकिन ए एंड बी है ये वायरल, वायरस जनित रोग है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक राइट ऑप्शन डी होगा, खसरा एंड पोलिया दोनों। और ये जो है फंगस की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 की घात के रूप में टेरा का मान क्या होगा? तो ten to the power twelve को टेरा कहा जाता है, ten to the power minus twelve को पीको कहा जाता है, और ten to the power minus fifteen को कहा जाता है फेमटो या फर्मी। तो इसमें से ए राइट ऑप्शन होगा, ten to the power twelve. Next question, उपयुक्त कथनों पर विचार करें, नीचे दिए गए कथन पर विचार करें। ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहा जाता है, यानी नेगेटिव एक्सेलरेशन को डिसेलरेशन यानी रिटार्डेशन कहा जाता है। नेगेटिव एक्सेलरेशन कब आता है? मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट जो है राइट डायरेक्शन में जा रहा है, इस पे अपोजिट डायरेक्शन में हम फोर्स एग्जर्ट कर देंगे तो इसका स्पीड धीरे धीरे स्लो होने लगेगा, यानी इसका ये जिधर मोशन में है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जब फोर्स अप्लाई किया जाएगा तो अपोजिट एक्सेलरेशन होगा, यानी एक्सेलरेशन नेगेटिव होगा, जिसको मंदन कहा जाता है, डिसेलरेशन कहा जाता है या फिर रिटार्डेशन कहा जाता है। तो ये स्टेटमेंट सही है। किसान का हल तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है, ये बिल्कुल सही है। किसान का जो हल होता है वो थर्ड क्लास का लीवर होता है, ये सही है। One newton is equal to ten to the power five dyne होता है, ये भी सही है। समतल सतह पर एक कंचे को लुढ़काने से वह कुछ समय बाद घर्षण बल के कारण रुक जाता है, बिल्कुल सही है। एक समतल सतह पर किसी स्फेरिकल बॉडी को जब हम लुढ़का देंगे, ये रोल करते हुए जाएगा तो इस पर फ्रिक्शन का फोर्स लगेगा और अपोजिट डायरेक्शन में एक ये टॉर्क प्रोवाइड करेगा। इससे इसका रोटेशनल स्पीड, इसका रोलिंग मोशन स्लो होते जाएगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये रुक जाएगा। तो रुकने का कारण क्या है? फ्रिक्शन है, क्योंकि फ्रिक्शन जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में एक टॉर्क प्रोवाइड कर रहा है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो वन टू थ्री एंड फोर चारों ही सही है और इसमें से वन टू थ्री फोर दिया नहीं है तो उपरोक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, यदि नीचे आते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो व्यक्ति के भार के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा? मान लीजिए कि एक लिफ्ट है, लिफ्ट है जो नीचे की ओर लिफ्ट आ रही है और यहाँ पे कोई पर्सन है इस पे यहाँ पे खड़ा हुआ है, तो इसका मास नीचे की ओर एमजी लग रहा है इस पर्सन का। इस पे इस लिफ्ट के फ्लोर के द्वारा एक नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की ओर लग रहा है एन, इस पे एक नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की ओर एन लग रहा है, एन ऊपर की ओर लग रहा है, इसका एमजी नीचे की ओर लग रहा है, एमजी नीचे की ओर लग रहा है। और ये ए एक्सेलरेशन से मान लीजिए नीचे लिफ्ट आ रही है तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में नेट फोर्स होगा, यानी M G minus N is equal to mass into acceleration. ये न्यूटन के सेकंड लॉ से हम इस तरीके से इक्वेशन लिख देंगे। तो अब एन इज इक्वल टू यहाँ से क्या होगा, एम ए को इधर लेकर के आएंगे तो एन इज इक्वल टू होगा M into G minus A, M into G minus A. अब देखिए, अब सडन ये डोरी टूट जाती है, डोरी टूट जाती है तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, जी एक्सेलरेशन से नीचे आने लगेगा लिफ्ट, लिफ्ट तो ए के जगह पर जी हम रखेंगे, m into G minus G हो जाएगा, यानी जीरो हो जाएगा ये। तो एम इंटू जीरो यानी जीरो, यानी एन का वैल्यू जीरो, यानी इस पर कोई भी नॉर्मल रिएक्शन लगेगा ही नहीं। तो नॉर्मल रिएक्शन वेट क्या होता है, जो नॉर्मल रिएक्शन फर्श के द्वारा, जो फ्लोर के द्वारा नॉर्मल रिएक्शन जो ऊपर की ओर लगाया जाता है वही वेट के इक्वल होता है। तो यहाँ पे चूंकि नॉर्मल रिएक्शन जीरो है, इस कारण से इस पर्सन का वेट जीरो हो जाएगा, भारहीन हो जाएगा। तो व्यक्ति अपना भार पहले से थोड़ा कम महसूस करेगा, ये गलत है। व्यक्ति अपना भार पहले से थोड़ा ज़्यादा महसूस करेगा, ये भी गलत है। वह अपने भार को बिल्कुल महसूस नहीं कर पाएगा, बिल्कुल ये उसका भार शून्य हो जाएगा, इस कारण से सी ऑप्शन सही होगा, भारहीन हो जाएगा वो। नेक्स्ट, मोम पर दबाव बढ़ाने से उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो मोम है, सॉलिड है, उस पर जब प्रेशर एग्जर्ट करेंगे तो उसके मॉलिक्यूल्स और पास पास में आएंगे, यानी और क्लोज्ड पैक्ड होने लगेंगे। तो क्लोज्ड पैक्ड होने लगेंगे तो और ज़्यादा हीट सप्लाई करना पड़ेगा उसको मेल्ट करवाने के लिए, यानी तो उसके गलनांक यानी मेल्टिंग पॉइंट जो है बढ़ जाएगा प्रेशर एग्जर्ट करने से। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, माध्यम का ताप बढ़ाने पर ध्वनि की चाल में क्या प्रभाव पड़ता है, यानी मीडियम के टेम्परेचर को इंक्रीज किया जाए तो स्पीड ऑफ साउंड पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो स्पीड ऑफ साउंड का ये फार्मूला होता है गामा पी बाई रो का रूट। इसको हम बदलते हैं टेम्परेचर के फॉर्म में तो ये आता है gamma R T by M, gamma R R by M, ये तो कांस्टेंट है, मॉलिक्यूलर मास कांस्टेंट है, तो T square root of T के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है, तो भी जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है स्क्वायर रूट ऑफ टी के, यानी टेम्परेचर जब बढ़ेगा तो स्पीड ऑफ साउंड भी बढ़ेगा, तो बढ़ जाता है, राइट ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट, निम्न में से किस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक है, यानी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सबसे ज़्यादा। ऐसे देखें तो वाटर का सबसे ज़्यादा होता है 4200 जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस होता है। और यदि हम उसको कैलोरी में मापें तो 1 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस होता है वाटर का, 1 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस होता है। सीजीएस यूनिट में, एसआई यूनिट में 4200 जूल पर केजी पर केल्विन होता है। तो इन चारों में से यदि हम देखें तो कार्बन का, कार्बन का विशिष्ट ऊष्मा जो होता है कार्बन का ये 0.17 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस हो, होता है। और बर्फ़ का, बर्फ़ की यदि हम बात करें तो ये होता है 0.5 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। और एल्कोहल, एल्कोहल का होता है zero point six, zero point six gram पर calorie, 0.6 calorie पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। और लोहा आयरन का होता है 0.11, 0.11। तो इसमें से सबसे ज़्यादा हम देखते हैं तो एल्कोहल का आता है 0.6 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस। राइट ऑप्शन सी होगा, सबसे ज़्यादा एल्कोहल का होगा इन ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा का मान कितना होता है, यानी latent heat of fusion of ice कितना होता है। तो लेटेंट हीट क्या होता है, मान लीजिए किसी भी सॉलिड को हम किसी कंटेनर में रख करके एक सॉलिड को हम गर्म करना शुरू कर देते हैं, हीट सप्लाई करना शुरू कर देते हैं। हीट सप्लाई करेंगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, बढ़ेगा, बढ़ेगा। जब ये मेल्ट करना शुरू कर देता है, जब ये सॉलिड मेल्ट करना शुरू होगा, यानी इसका जब फेज चेंज होना शुरू हो जाएगा, इसका स्टेट जब चेंज होना शुरू हो जाएगा, मेल्ट करना शुरू हो जाएगा करेगा, तब टेम्परेचर बढ़ना इसका रुक जाएगा। और तब तक रुका रहेगा जब तक ये कम्प्लीटली मेल्ट नहीं कर जाएगा। तो जब फेज चेंज हो रहा है उस दौरान में टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट रह जाता है, और टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट हो जाता है लेकिन कंटिन्यूअसली हीट सप्लाई किया जा रहा है, तो वो जा कहाँ रहा है, फेज चेंज होने में खर्च हो रहा है। जो मॉलिक्यूल्स के बीच में, जो एटम के बीच में जो डिस्टेंसेस हैं उसको इंक्रीज कराने में खर्च हो रहा है, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्ट कर रहा है उससे ओवरकम करने में खर्च हो जाता है, तो मतलब फेज चेंज होने में खर्च हो रहा है। चूँकि वो दिखता नहीं है, टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा है, दिख नहीं रहा है, इसलिए उसको हिडन हीट कहा जाता है, लेटेंट हीट कहा जाता है, गुप्त ऊष्मा कहा जाता है, छिपी हुई ऊष्मा कहा जाता है। तो बर्फ के गलन की जो गुप्त ऊष्मा होती है वो 80 कैलोरी होती है, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेंस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तल लेंस में प्रकाश की किरणें अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन के बाद मुख्य अक्ष पर एक बिंदु पर मिल जाती है। जैसे देखिए ये उत्तल लेंस है यानी कन्वेक्स लेंस है, इस पे जो भी रेज आप लाएंगे, यहाँ पे जो भी रेज है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ही हम चला देते हैं, तो रिफ्लेक्शन के बाद में एक पॉइंट से जाएगी, फोकस से होकर के पास करती है, तो क्या हो रही है, कन्वर्ज करवा रही है, इसलिए इसको कन्वर्जिंग लेंस भी कहा जाता है। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस यानी मुख्य अक्ष के एक बिंदु से ये मिलती है ये। तो उत्तल लेंस में प्रकाश की किरणें अपवर्तन के बाद मुख्य अक्ष पर एक बिंदु पर मिल जाती है, बिल्कुल मिलेगी। यदि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं भी रे होती है तो भी वो रिफ्रैक्शन के बाद में प्रिंसिपल एक्सिस के किसी न किसी पॉइंट पे कट ही करेगी, इस कारण से ये स्टेटमेंट सही है। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, यानी फार साइटेडनेस हाइपरमेट्रोपिया को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। देख लेते हैं फार साइटेडनेस यानी हाइपरमेट्रोपिया, जैसे मान लीजिए कि ये हमारी आंख है और ये आंख का बाई कन्वेक्स लेंस है, तो इसमें क्या होता है, फार साइटेडनेस में दूर की जो भी दूर का जो ऑब्जेक्ट है वो तो क्लियरली दिखाई देता है, लेकिन पास का जो ऑब्जेक्ट है, पास का जो ऑब्जेक्ट है यानी नियर का जो ऑब्जेक्ट है वो क्लियरली दिखाई नहीं पड़ता है, और नियर का जो ऑब्जेक्ट है उसका इमेज रेटिना पे न बनकर रेटिना के पीछे बनता है। मान लीजिए यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे यहाँ से जो रे जा रही है, रे जा रही है, इस ये बेंड हुई है रेटिना के बाद में, यानी रेटिना के पीछे जा कर के ये मिल रही है। तो हम क्या करें, यहाँ पर एक कन्वेक्स लेंस लगा दें तो इस रे को थोड़ा सा और बेंड करवा देगा, थोड़ा सा बेंड करवा देगा और रिफ्लेक्शन के बाद में ये प्रिंसिपल एक्सिस पे ही, सॉरी रेटिना पे ही जा कर के मिलेगी। तो बेंडिंग करवाने के लिए, कन्वर्ज करवाने के लिए, थोड़ा सा कन्वर्ज करवाने के लिए बाई कन्वेक्स लेंस का यूज किया जाता है, यानी उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। ये स्टेटमेंट सही है। दूरदृष्टि दोष को यानी हाइपरमेट्रोपिया को यानी फार साइटेडनेस को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। उत्तल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। देखिए उत्तल लेंस के प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो हमने रे चलाई है वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के जिस पॉइंट पे मिल रही है वहीं उसका फोकस है, और इसके ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच का लेंथ जो है उसको हम कहते हैं फोकल लेंथ। तो फोकल लेंथ इसका राइट साइड में आ रहा है और राइट साइड में जो डिस्टेंसेस होते हैं पॉजिटिव में होते हैं, इस कारण से इसका फोकल लेंथ क्या होगा, उत्तल लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा। तो फोकल लेंथ पॉजिटिव हो गया तो पावर भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, डायोप्टर में पावर भी पॉजिटिव होगा। वहीं अवतल लेंस की बात करें यानी कनकेव लेंस की बात करें तो उसका फोकल लेंथ नेगेटिव होता है और पावर भी नेगेटिव होता है। तो उत्तल लेंस की क्षमता नेगेटिव नहीं होती है, पॉजिटिव होती है, ये गलत है। थर्ड स्टेटमेंट गलत है। लेंस की क्षमता को मापने की इकाई डायोप्टर है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो एक, दो और चार ये सही है, तो एक, दो और चार यहाँ पे राइट ऑप्शन बी होगा। आ, जो पावर का यूनिट होता है वो डायोप्टर होता है। पावर क्या होता है, power is equal to one by F होता है। रेसिप्रोकल और focal length in metre, metre में है तो वन बाई एफ होगा, सेंटीमीटर में है तो हंड्रेड बाई एफ होगा। और इसके यूनिट यानी वन बाई मीटर को कहा जाता है डायोप्टर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से मिलान करें तथा कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनें। प्रतिरोध रेसिस्टेंस का यूनिट क्या होता है? ओम होता है। चालकता, यहाँ पे चालकता दिया हुआ है लेकिन इंग्लिश वाले में कंडक्टिविटी दिया गया है। चालकता का इंग्लिश होता है कंडक्टेंस, सॉरी चालकता का होता है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी होता है। और कंडक्टेंस का होता है चालकत्व, कंडक्टेंस का, कंडक्टेंस, कंडक्टेंस का हिंदी होता है चालकत्व, चालकत्व। और यहाँ पे जो कंडक्टिविटी का यूनिट होता है, कंडक्टिविटी रेजिस्टिविटी का उल्टा होता है, तो रेजिस्टिविटी का यूनिट क्या होता है? ओम मीटर होता है। तो ओम मी, ओम मीटर का जो उल्टा होता है उसको कहा जाता है साइमन पर मीटर, साइमन पर मीटर उसको। तो कंडक्टिविटी का यूनिट होता है साइमन पर मीटर और कंडक्टेंस का यूनिट क्या होता है? रेजिस्टेंस का उल्टा, रेसिस्टेंस के उल्टा को कंडक्टेंस कहा जाता है। रेसिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, तो कंडक्टेंस का यूनिट क्या होगा? वन बाई ओम। तो वन बाई ओम को महो कहा जाता है, महो। तो महो जो यूनिट है वो कंडक्टेंस का यूनिट है, कंडक्टिविटी का यूनिट नहीं है, यानी चालकत्व का यूनिट है, चालकता का यूनिट नहीं है। चुंबकीय क्षेत्र यानी मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट क्या होता है? मैग्नेटिक के फील्ड का यूनिट टेस्ला होता है, टेस्ला जो दिया हुआ था सेकंड वाले में। और विद्युत शक्ति इलेक्ट्रिक पावर का यूनिट क्या होता है? इलेक्ट्रिक पावर का यूनिट वाट होता है। तो डी का यहाँ पे फोर हो रहा है और चुंबकीय क्षेत्र का टू हो रहा है वहाँ पे। तो इस तरीका से हम देखें तो महो इसमें से किसी का यूनिट नहीं है, इस कारण से इस क्वेश्चन में एरर है, इसका कंप्लीट कोई भी आंसर नहीं दिया गया है, क्योंकि महो जो है वो कंडक्टेंस का यूनिट है, कंडक्टिविटी का यूनिट नहीं है, तो इस कारण से ये क्वेश्चन गलत है। यहाँ पे महो के जगह पर साइमन पर मीटर होना चाहिए, साइमन पर मीटर यदि होगा तब जाकर के ये कंडक्टिविटी का यूनिट होगा, यानी चालकता का यूनिट होगा। इस क्वेश्चन का इंग्लिश वाला वर्जन देखिए, match list one with list two and select the correct answer using the code. तो रेसिस्टेंस का यूनिट क्या हो जाएगा? ओम होता है। कंडक्टिविटी का यूनिट क्या होता है? महो कंडक्टिविटी का यूनिट नहीं होता है, कंडक्टिविटी का यूनिट होता है साइमन पर मीटर होता है। और मैग्नेटिक फील्ड का तो टेस्ला होता ही है, इलेक्ट्रिक पावर का वाट होता है। तो इस कारण से महो दिया हुआ है, तो यहाँ कंडक्टिविटी न होकर के कंडक्टेंस देना चाहिए था, कंडक्टेंस, तब जाकर के ये सही होता है। इस कारण से इस क्वेश्चन में कुछ एरर है। नेक्स्ट, किस वैज्ञानिक के अनुसार परमाणु अविभाज्य कण है? तो डाल्टन के अनुसार, जॉन डाल्टन ने कहा कि जो आ, कोई भी मैटर जो है स्मॉलेस्ट स्मॉल पार्टिकल्स के छोटे छोटे कणों से मिल करके बना हुआ होता है, और उसी छोटे स्मॉलेस्ट इनडिविजिबल अनकटेबल पार्टिकल को परमाणु कहा जाता है, एटम कहा जाता है। तो जॉन डाल्टन ने कहा कि एटम जो है इनडिविजिबल है, परमाणु अविभाज्य है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे ए होगा। जे जे थॉम्सन ने अपना एटॉमिक मॉडल जो प्रेजेंट किया था, इन्होंने ही इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया और अपना जो एटॉमिक मॉडल प्रेजेंट किया उसमें इन्होंने कहा कि कोई भी एटम पॉजिटिव चार्ज से बना हुआ एक यूनिफॉर्म स्फीयर है जिसके अंदर negatively charge electron uniformly embedded रहते हैं, उसी तरीका से जिस तरीका से वाटरमेलन के अंदर सीड एम्बेडेड रहता है। तो उन्होंने इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी के कंसेप्ट को दिया था जे जे थॉम्सन ने, यानी उन्होंने इनडायरेक्टली कह दिया था कि एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। जितना पॉजिटिव यूनिफॉर्मली एम्बेडेड का मतलब यही हुआ कि जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। सिर्फ यही बात उनकी सही थी, बाकी बातें गलत थी। गोल्डस्टीन गोल्डस्टीन ने एनोड रे को डिस्कवर किया था, एनोड रे और उसके बाद में प्रोटॉन को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक मिश्रण का उदाहरण है? तो इस्पात स्टील जो है, स्टील एक मिक्सचर है, एलॉय है। स्टील कार्बन एंड आयरन का एलॉय है, आयरन एंड कार्बन का एलॉय है, एफ एंड कार्बन इसमें पाया जाता है, एलॉय है। और ये किसी भी रेशियो में, मिक्सचर का मतलब होता है किसी भी रेशियो में उसको मिक्स किया जा सकता है। और जो मिक्सचर है उसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है जिससे मिल करके बना हुआ है उसमें दोनों ही की प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है। जैसे इस्पात स्टील में आयरन की भी प्रॉपर्टी है, कार्बन की भी प्रॉपर्टी है। मिक्सचर हम बना लें, शरबत बना लेते हैं। जैसे मान लीजिए वाटर में हमने क्या किया, शुगर को डिजोल्व कर दिया, तो शरबत जो बना हुआ है उसमें नींबू भी मिला दिया, तो शरबत जो बना हुआ है उसमें वाटर की भी प्रॉपर्टी है, लेमन की भी प्रॉपर्टी है एंड शुगर की भी प्रॉपर्टी है। तो मिक्सचर में जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उनकी प्रॉपर्टी रहती है, लेकिन कंपाउंड में केमिकली कंबाइंड हो जाते हैं, रिएक्शन हो जाता है उनके उनके बीच में, इस कारण से एक नया सब्सटेंस बन जाता है। और नया सब्सटेंस बनने की वजह से जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं उनकी प्रॉपर्टी उसमें एग्जिस्ट नहीं रहती है। जैसे ए और बी मिल करके यदि मिक्सचर बनाते हैं तो मिक्सचर में ए की भी प्रॉपर्टी रहेगी और बी की भी प्रॉपर्टी रहेगी, लेकिन ए और बी मिल करके कोई कंपाउंड बनाते हैं तो उसमें न तो ए की प्रॉपर्टी रहेगी और न ही बी की प्रॉपर्टी रहेगी। जैसे एग्जांपल मैं देता हूँ, हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन को यदि हम बर्न कराते हैं, जलाते हैं ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, तो वाटर बनता है। तो हाइड्रोजन जो एक अच्छा फ्यूल है वो जलता है, और ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन बर्निंग में हेल्प करता है, लेकिन वाटर क्या है, आग बुझाने में काम आता है। तो वाटर में न तो हाइड्रोजन की प्रॉपर्टी है और न ही ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी है, इस कारण से वाटर एक मिक्सचर नहीं है, कंपाउंड है। तो वाटर एक कंपाउंड है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी कंपाउंड है, लेकिन इस्पात यानी स्टील एक मिक्सचर है। राइट ऑप्शन ए होगा।
नेक्स्ट, हाइड्रोजन क्लोराइड एक गैस है परंतु हाइड्रोजन फ्लोराइड एक निम्न क्वथनांक वाला द्रव है, क्योंकि देखिए हाइड्रोजन फ्लोराइड यदि F यहाँ लें और हाइड्रोजन है यहाँ पे, तो फ्लोरीन और हाइड्रोजन के बीच में HF जो बना हुआ है, हाइड्रोजन फ्लोराइड जो बना है, इसमें ये जो HF बना हुआ है हाइड्रोजन फ्लोराइड, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने की वजह से ये जो दो इलेक्ट्रॉन हैं जिनके मिलने से बॉन्ड बना हुआ है, स्लाइटली ये अपनी तरफ खींच लेगा फ्लोरीन, तो स्लाइटली डिस्प्लेस होने इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो है वो फ्लोरीन के टुवर्ड्स थोड़ा सा शिफ्ट हो जाएगा। शिफ्ट होने की वजह से इस पे स्लाइटली नेगेटिव चार्ज आ जाएगा डेल्टा माइनस, और हाइड्रोजन पे डेल्टा प्लस आ जाएगा। तो यानी दो पोल बन गया बन गया। तो हाइड्रोजन फ्लोराइड क्या है, एक पोलर मॉलिक्यूल है। तो अब डेल्टा प्लस आया हुआ है और एफ पे डेल्टा माइनस आया हुआ है, तो दूसरा जो एच एफ मॉलिक्यूल रहेगा, एच एफ मॉलिक्यूल रहेगा, तो इस पे भी डेल्टा प्लस है और इसे भी डेल्टा माइनस है, तो F और H के बीच में एक बॉन्ड बन जाएगा जिसको हाइड्रोजन बॉन्ड कहेंगे हम। इस F F delta minus और H delta plus के बीच में एक बॉन्ड बनेगा जिसको हाइड्रोजन बॉन्ड कहा जाता है। तो हाइड्रोजन बॉन्ड बनने की वजह से ये गैसियस फेज में नहीं है, लिक्विड फेज में है, और जबकि हाइड्रोजन क्लोराइड जो है एक गैसियस फेज में है। तो हाइड्रोजन बंध के कारण अणु सगुणित हो जाते हैं, सो राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीकरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, यानी ऑक्सीडेशन के लिए कौन सा इसमें से स्टेटमेंट सही है। इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, बिल्कुल। जैसे मान लीजिए मैग्नीशियम को हमने ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न किया इसको, मैग्नीशियम को, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, यहाँ पे MgO बना। तो मैग्नीशियम क्या किया, इलेक्ट्रॉन दिया, और ऑक्सीजन क्या है, इलेक्ट्रॉन लिया है। तो इलेक्ट्रॉन का त्याग जो है ये ऑक्सीडेशन कहलाता है। तो मैग्नीशियम ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन दिया है, इस कारण से इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीजन का संयोग, ऑक्सीजन का संयोग भी ऑक्सीडेशन कहलाता है। मैग्नीशियम से ऑक्सीजन संयोग कर रहा है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, इस कारण से मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन हो रहा है। दोनों ही तरह से कह सकते हैं, तीन तरीका से हम कह सकते हैं। मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इस कारण से इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है, यहाँ पे मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है, लेकिन मैग्नीशियम ऑक्साइड में मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर टू है, प्लस टू, तो मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा, इस कारण से भी इसका ऑक्सीडेशन हुआ, और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ, इस कारण से भी इसका ऑक्सीडेशन हुआ। तो इलेक्ट्रॉन का त्याग ये भी सही है, ऑक्सीजन का संयोग ये भी सही है। विद्युत धनात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि होती है। देखिए एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, यानी इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऐड हो रहा है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट ऐड नहीं हो रहा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऐड हो रहा है। तो इस कारण से विद्युत ऋणात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि हो रही है, विद्युत धनात्मक समूह के अनुपात में वृद्धि नहीं हो रही है। इस कारण से सी स्टेटमेंट जो है वो गलत है। तो ए और बी सही है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जटिल लवण यानी कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है, यानी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कौन सा है? कॉम्प्लेक्स सॉल्ट को कोऑर्डिनेशन कंपाउंड भी कहा जाता है। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में क्या होता है, एक सेंट्रल एटम होता है, सेंट्रल मेटल आयन होता है, और इससे बहुत सारे लीजेंड्स यानी कॉम्प्लेक्स आयंस जुड़े हुए रहते हैं कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के द्वारा। कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के द्वारा मान लीजिए कि एक लीजेंड यानी कॉम्प्लेक्स आयन ए है, दूसरा बी है, तीसरा सी है, चौथा डी है, इस तरीक़ा से जुड़े हुए रहते हैं, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए रहते हैं, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के थ्रू जुड़े हुए रहते हैं लीजेंड्स। तो इसमें से देखें तो यहाँ पे एक आयरन पोटेशियम फेरोसाइनाइड जो है, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, इसमें सेंट्रल मेटल आयन कौन सा है, ये आयरन है, और इससे जो लीजेंड्स जुड़े हुए हैं C N, six C N जुड़े हुए हैं यहाँ से, तो लीजेंड्स इससे जुड़े हुए हैं। यदि हम ये दूसरा कंपाउंड जो है potassium mercuric iodide, potassium mercuric iodide, इसमें सेंट्रल मेटल आयन कौन सा है, मर्क्यूरी है, मरकरी है, एच जी, और ये इसमें इसका नाम है di amino silver chloride. Di amino silver chloride में ए जी जो है यानी सिल्वर जो है एक सेंट्रल मेटल आयन है और इससे कई लीजेंड्स जुड़े हुए हैं। तो ये तीनों ही जो है कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है यानी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। तो इसमें से उपयुक्त में से एक से अधिक राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्प्रेरक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, यानी कैटलिस्ट के बारे में कौन सा इसमें से स्टेटमेंट सही है। यह प्रतिक्रिया का दर बढ़ाता है यानी रेट ऑफ रिएक्शन ये इंक्रीज करवा देता है, ये बिल्कुल सही है। यह सक्रियण ऊर्जा एक्टिवेशन एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ाता है, नहीं देखते हैं कैसे, ये बढ़ाता नहीं है घटाता है। यह सक्रियण ऊर्जा को यानी एक्टिवेशन एनर्जी को घटाता है, ये स्टेटमेंट सही है। यह प्रतिक्रिया में खर्च हो जाता है यानी रिएक्शन में ये आ, रिएक्शन में ये खर्च हो जाता है यानी रिएक्शन में ये पार्टिसिपेट करता है, इन्वॉल्व होता है और इसके अमाउंट उसमें कुछ खर्च हो जाते हैं, ये स्टेटमेंट गलत है। कोई भी एंजाइम, कोई भी कैटलिस्ट जो है वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है, बिना पार्टिसिपेट किए जस्ट वह एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर देता है। जैसे मैं समझाता हूँ, जैसे किसी भी रिएक्शन में जब कैटलिस्ट मिलाया जाता है तो कैटलिस्ट क्या करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर देता है, प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया और इसी प्लेटफॉर्म पे जो मॉलिक्यूल्स है, रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल्स है, कोलाइड करते हैं और कोलिजन के बाद में प्रोडक्ट बनता है। तो जैसे मान लीजिए यदि रिएक्शन कोऑर्डिनेट के फॉर्म में हम इसको दिखाएं तो मान लीजिए कि ये रिएक्टेंट्स हैं यहाँ पे और यहाँ प्रोडक्ट बनना है, यहाँ प्रोडक्ट बनना है। तो यदि कैटलिस्ट नहीं मिलाया जाता तो ये रिएक्शन कुछ इस तरीक़ा से जाता रिएक्शन, और इसके इस एनर्जी को एक्टिवेशन एनर्जी कहा जाता है। इस एनर्जी को एक्टिवेशन एनर्जी, जिसको ई ए कहते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी कहा जाता है, इसको ई ए कहा जाता है। तो जब हम इसमें कैटलिस्ट मिला देते हैं तो जो इस लेवल पे जाना चाहिए, अब रिएक्शन का पाथवे कुछ इस तरीके से चला जाता है, दूसरे पाथवे को एडॉप्ट करते हुए प्रोडक्ट पे जाता है, यानी एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो कम हो गया, अब इतना एक्टिवेशन एनर्जी घट करके हो गया। तो ये क्या करता है, ये एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जिस पे रिएक्टेंट्स मॉलिक्यूल का कॉलिजन होता है, कॉलिजन के बाद में प्रोडक्ट बनता है। दूसरी बात यह है कि ये एक्टिवेशन एनर्जी को कम करता है। एक्टिवेशन एनर्जी को कम कैसे करता है, एक अनदर पाथवे प्रोवाइड करता है, दूसरा पाथवे प्रोवाइड करता है और प्रोडक्ट आसानी से बन जाता है। तो इस कारण से रिएक्शन का रेट भी इंक्रीज करवा देता है। ये खुद खर्च नहीं होता है, जस्ट ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया हुआ है। इसमें जो रिएक्टेंट, ये उत्प्रेरक यानी कैटलिस्ट खर्च नहीं होता है, जस्ट वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया हुआ है। तो यह प्रतिक्रिया के दर को यानी रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करवा देता है, ये सही है। यह एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ाता है नहीं, घटा देता है, ये गलत है। यह एक्टिवेशन एनर्जी को घटाता है तो थर्ड स्टेटमेंट सही है। यह प्रतिक्रिया में खर्च हो जाता है, ये खर्च नहीं होता है, तो एक और तीन सही है, केवल एक और तीन, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन है। तो खाद्य पदार्थों के परिरक्षण में जो यूज किया जाता है सोडियम बेंजोएट का यूज किया जाता है, और सोडियम बेंजोएट का ये स्ट्रक्चर होता है। बेंजीन रिंग बनाइए, इसमें से बेंजीन रिंग, और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे ओ एन ए जोड़िए, यहाँ पे ओ एन ए, ओ से एन ए जोड़ दीजिए। इसको कहा जाता है सोडियम बेंजोएट, और इसी का यूज किया जाता है खाद्य पदार्थों के परिरक्षण में। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुष्क सेल में धनात्मक छड़ के रूप में प्रयुक्त होता है। धनात्मक छड़ के रूप में शुष्क सेल यानी ड्राई सेल, जो भी बैटरी है जैसे टॉर्च वगैरह में लगता है, रिमोट वगैरह में लगता है, जब वो खराब हो जाता है और उसको हम तोड़ करके देखें तो उसमें एक ब्लैक कलर का रड नज़र आता है, वही होता है ग्रेफाइट का रड। तो ग्रेफाइट के रड का यूज किया जाता है धनात्मक छड़ के रूप में। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौसादर और नमक के मिश्रण को किस विधि के द्वारा पृथक किया जा किया जा सकता है, पृथक कर सकते हैं? तो वह है ऊर्ध्वपातन विधि यानी सब्लिमेशन मेथड। सब्लिमेशन मेथड क्या होता है? जब कोई सॉलिड बिना लिक्विड फेज में गए डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाए तो इस प्रोसेस को कहा जाता है सब्लिमेशन। जैसे कैम्फर है, कपूर है, पूजा करते वक्त जब हम कपूर को जलाते हैं तो कपूर क्या है, कैम्फर क्या है, एक सॉलिड है। जब उसको जलाते हैं तो वो लिक्विड में बदलता नहीं है, मेल्ट करके लिक्विड में नहीं जाता है, डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसको कहा जाता है सब्लिमेशन यानी ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। दूसरा एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ड्राई आइस यानी solid carbon dioxide, iodine, ammonium chloride, naphthalene, camphor, ये सभी इसमें सभी में ये लिक्विड फेज में नहीं जाते हैं, ये डायरेक्टली गैसियस फेज में चले जाते हैं सब्लिमेशन के थ्रू। और जब इसका रिवर्स प्रोसेस होने लगे, यानी कोई गैस बिना लिक्विड फेज में गए हुए डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट हो जाए, तो इसको डीसब्लिमेशन या डिपोजिशन कहा जाता है। तो इसमें से राइट ऑप्शन ऊर्ध्वपातन विधि यानी सब्लिमेशन मेथड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन गैस विस्थापित करती है? तो रिएक्टिविटी सीरीज में जो हाइड्रोजन से ऊपर जो भी धातुएं होंगी, जो भी मेटल्स होंगे, वो अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देंगे। तो रिएक्टिविटी सीरीज को यदि हम देखें, ये है रिएक्टिविटी सीरीज। रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन से ऊपर जो है ये सभी potassium, sodium, barium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, nickel, tin और लेड है यहाँ पे। तो उसमें जो ऑप्शन दिया गया उसमें मैग्नीशियम एक है। तो मैग्नीशियम जो है ये रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन से ऊपर है, इस कारण से ये सॉल्ट से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा। बाकी हाइड्रोजन से नीचे जो भी मेटल्स हैं वो सॉल्ट से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं करेंगे। तो उसमें से सही ऑप्शन मैग्नीशियम होगा। तो इसमें मरकरी एंड प्लेटिनम जो है वो हाइड्रोजन से नीचे ही है रिएक्टिविटी सीरीज में, मैग्नीशियम ऊपर है, इस कारण से ये डिस्प्लेस कर सकता है हाइड्रोजन को। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच जो बल कार्य करता है उसे क्या कहा जाता है? तो एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच में लगने वाले बल को ससंजक बल यानी कोहेसिव फोर्स कहा जाता है। कोहेसिव फोर्स, ससंजक बल कहा जाता है। Cohesive force right option B होगा। और अलग अलग तरीका के अणुओं के बीच में लगने वाले, अलग पदार्थ के अणुओं के अलग अलग पदार्थ के अणुओं के बीच में लगने वाले बल को असंजक बल यानी एधेसिव फोर्स कहा जाता है। एधेसिव, एधेसिव, एधेसिव फोर्स, और इसको कोहेसिव फोर्स कहा जाता है। कोहेसिव, कोहेसिव फोर्स कहा जाता है। जैसे कोई भी गम जो लेते हैं चिपकाने के लिए, पेज को चिपकाने के लिए, फटे हुए पेज को चिपकाने के लिए, तो उस पर लिखा रहता है एधेसिव। तो वो क्या करता है, दो पदार्थों के, दो पदार्थों को आपस में चिपका देता है वो। तो उसमें दो पदार्थों के अणुओं के बीच में लगने वाला जो फोर्स है वो है एधेसिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के प्रमुख विभूतियों का उनके जन्म स्थान के साथ सुमेलित करें। राजेंद्र प्रसाद का जन्म जीरादेई, जीरादेई में हुआ था, तो ए का बी हो जाएगा। श्री कृष्ण सिंह जी का जन्म शेखपुरा के बरबीघा में हुआ था, बरबीघा में। उनका जन्म नवादा के आ, नवादा में हुआ था, लेकिन उनका पैतृक गांव बरबीघा में था।
तो इस कारण से बरबीघा हम कह सकते हैं श्री कृष्ण सिंह जी का जन्म स्थान बरबीघा, तो टू का ए होगा। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण का जन्म सीताबदियारा, सारण के सीताबदियारा में, तो सी का थ्री का डी हो जाएगा। और अनुग्रह नारायण सिन्हा का पोईवा में, पोईअवा में, पोईअवा औरंगाबाद के पोईअवा में, तो फोर का सी हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे बी ए सी डी हो जाएगा, B A C D, one का बी, टू का ए और थ्री का सी और फोर का डी, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन रामधारी सिंह दिनकर की रचना नहीं है? तो उर्वशी रामधारी सिंह जी की ही रचना है, रसवंती भी, रेणुका भी, तो ये सभी हैं। तो उपयुक्त में से राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। ये सभी रचना है, हमें चूज करना है, नहीं है, तो इसलिए उपयुक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के प्रमुख मेले एवं उनके स्थान में कौन सही सुमेलित नहीं है? हरिहर मेला सोनपुर में लगता है, ये सही है। मलमास मेला राजगीर में लगता है, ये भी सही है। मंदार मेला गया में नहीं लगता है। मंदार मेला बांका जिले में मंदार की पहाड़ी पर हर एक साल मकर संक्रांति के अवसर पर लगता है, तो ये गलत है। यहाँ पे हो जाएगा बांका, तो C option, right option C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित है? प्रमुख पर्यटन स्थल और जिला। केसरिया स्तूप मुजफ्फरपुर में नहीं, केसरिया उस स्तूप पूर्वी चंपारण में है, मुजफ्फरपुर में नहीं है, तो ये गलत है। लछुआर जैन मंदिर जमुई में है, ये सही है। गुरु नानक कुंड राजगीर में है, ये भी सही है। तो इसमें से बी और सी सही सुमेलित है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा शहर बूढ़ी गंडक नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो बूढ़ी गंडक नदी के किनारे मुजफ्फरपुर स्थित है, खगड़िया भी स्थित है, लेकिन दरभंगा नहीं है, तो इसमें से स्थित नहीं है, तो सी हो जाएगा राइट ऑप्शन। नेक्स्ट, भीम बांध भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? यह मुंगेर में है, राइट ऑप्शन सी होगा। बिहार की कुल जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार कितनी है? तो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में असत्य को चुने। बिहार की साक्षरता दर इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है, ये सही है। बिहार की पुरुष साक्षरता दर इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है, ये भी सही है। बिहार की महिला साक्षरता दर इक्यावन दशमलव दो प्रतिशत, इक्यावन दशमलव दो प्रतिशत नहीं है, इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत है, इस कारण से सी सही नहीं है, तो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व तो कितना है? तो बिहार का जनसंख्या घनत्व है ग्यारह सौ छः, इसमें से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। ग्यारह सौ छः है पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर।
नेक्स्ट, बिहार में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो वह है पश्चिम चंपारण। पश्चिम चंपारण की कुल जनसंख्या का 6.35% अनुसूचित जनजातियां हैं। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? भारत को संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग का सदस्य चुना गया है, यह सही है। भारत को चार साल के कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र के सांख्यिकीय निकाय के लिए चुना गया है, यह भी सही है। एक सदस्य के रूप में भारत का कार्यकाल एक जुलाई 2023 से शुरू होगा, एक जुलाई 2023 से नहीं, एक जनवरी 2024 से शुरू होगा, तो ये गलत है। तो राइट ऑप्शन सी होगा, असत्य कथन को चुनना है। नेक्स्ट, आईसीसी के दो पूर्ण सदस्य टीमों के बीच पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय मैच में न्यूजीलैंड की महिला अंपायर ऑन फील्ड अंपायर के रूप में सेवा देने वाली पहली महिला अंपायर बन गई हैं, तो वो हैं किम कॉटन। आईसीसी के दो पूर्ण सदस्य टीमों के बीच पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय मैच में न्यूजीलैंड की महिला umpire Kim Cotton on field umpire के रूप में सेवा देने वाली पहली महिला अंपायर बन गई है। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 7 अप्रैल 2023 को किस राष्ट्रीय उद्यान में गज उत्सव 2023 का उद्घाटन किया? तो असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य ने एक करोड़ से अधिक आबादी वाले 18 प्रमुख और मध्यम आकार के राज्यों में न्याय प्रदान करने के संदर्भ में शीर्ष शीर्ष स्थान हासिल किया है? न्याय प्रदान करने के संदर्भ में शीर्ष स्थान हासिल किया है तो वह है कर्नाटक, सेकेंड स्थान पे तमिलनाडु और तीसरे स्थान पे तेलंगाना रहा है। तो कर्नाटक होगा राइट ऑप्शन ए। नेक्स्ट, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किन देशों को मलेरिया मुक्त प्रमाणित किया है? तो दो देश हैं, अजरबैजान और ताजिकिस्तान। अजरबैजान और ताजिकिस्तान, राइट ऑप्शन सी होगा। 2021 में चीन और अल अल सल्वाडोर को मलेरिया मुक्त प्रमाणित किया जा चुका है। नेक्स्ट, फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने जीता, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट, मिस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने 2023 में होने वाले इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड पेजेंट की मेजबानी के लिए किस देश को चुना है? भारत को चुना है, राइट ऑप्शन ए होगा। इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2023 की मेजबानी करने का सम्मान भारत को 27 साल बाद मिला है। आखिरी बार देश में साल उन्नीस सौ छियानवे में मिस वर्ल्ड पेजेंट आयोजित की गई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जून 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को फिजी ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान किया। फिजी ने नहीं, सूरीनाम ने प्रदान किया था। सूरीनाम ने Grand Order of the Chain of the Yellow Star, तो इस कारण से ये गलत है। मई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सूरीनाम ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया। सूरीनाम ने नहीं, फिजी ने दिया था, the Companion of the Order of Fiji.
तो दोनों ही ये आपस में एक्सचेंज हो गया है, यहाँ होना चाहिए फिजी और फर्स्ट वाले में होना चाहिए सूरीनाम, तो आपस में एक्सचेंज है नाम फिजी और सूरीनाम, ये आपस में एक्सचेंज है, इस कारण से दोनों ही गलत है, तो कोई भी सही नहीं होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट, भारत ने चक्रवात मोचा से प्रभावित किस देश में लोगों को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया है? तो म्यांमार, राइट ऑप्शन बी होगा। Next question, Khelo India University Games K I U G 2023 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया, मध्य प्रदेश में नहीं यूपी में किया गया, उत्तर प्रदेश में, तो ये गलत है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया, ये सही है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने टोटल 26 स्वर्ण, 17 रजत और 26 कांस्य पदक के साथ में शीर्ष स्थान प्राप्त किया था। के आई यू जी 2023 के शुभंकर का नाम जीतू यानी बारह सिंहा रखा गया है, ये भी सही है। तो इसमें से 2 और 3 सही है लेकिन एक गलत है और असत्य कथन ही चुनना है, तो केवल एक राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, हाल ही में संपन्न हुए आईपीएल 2023 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? यह खिताब चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटन को हराकर अपने नाम किया, ये सही है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम पांचवी बार चैंपियन बनी, ये भी सही है। फाइनल मुकाबला गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया, ये भी सही है। तो ये सभी सही है और हमें चुनना है असत्य कथन, तो कोई भी असत्य कथन नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा एक learning management information system L M I S Saksham launch किया गया? तो स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा, राइट ऑप्शन बी होगा। सक्षम का मतलब है stimulating advanced knowledge for sustainable health management. Next, हाल ही में किस खिलाड़ी ने Laureus world sportsman of the year 2023 award जीता है? तो लियोनेल मेसी ने जीता है, राइट ऑप्शन सी होगा। मई 2023 में दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन आसियान का बयालीसवां शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज अंजी खड्ड हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में बनकर तैयार हुआ है? तो जम्मू कश्मीर में बनकर के तैयार हुआ है, राइट ऑप्शन ए होगा। पुल की कुल लंबाई 725 मीटर है और इसमें इसमें से 473 मीटर हिस्सा जो है केबल पर आधारित है। नेक्स्ट, 26 अप्रैल 2023 को तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें किस वर्ष का रेमन पुरस्कार रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है? तो तिब्बती आध्यात्मिक नेता दलाई लामा को 26 अप्रैल 2023 को धर्मशाला में उनके निवास पर चौवन साल बाद पुरस्कार फाउंडेशन ने व्यक्तिगत रूप से वर्ष उन्नीस सौ उनसठ का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया। चौंसठ साल बाद, चौवन साल नहीं, चौंसठ साल बाद। अगस्त उन्नीस सौ उनसठ में मनीला में उनके बड़े भाई ग्यालो थोडेन ने उनकी ओर से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ग्रहण किया था। दलाई लामा उन्नीस सौ उनसठ में तिब्बत से भारत चले आए थे और तब से वो यहीं रह रहे हैं। तो इसमें से राइट ऑप्शन बी होगा उन्नीस सौ उनसठ का रमन मैग्सेसे पुरस्कार। Next question, smoke and ashes नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है जो 15 जुलाई 2023 को रिलीज की जाएगी? अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई है, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, हाल ही में माणा को भारत का पहला गांव घोषित किया गया है, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह उत्तराखंड में है। उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित माणा गांव को पहले भारत का आखिरी गांव कहा जाता था। भारत का पहला गांव माणा गांव को घोषित किया गया है। तो इसमें से राइट ऑप्शन बी होगा उत्तराखंड। नेक्स्ट, ओरियन अभ्यास 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस अभ्यास का आयोजन फ्रांस में किया गया, ये सही है। भारत ने भी इस युद्धाभ्यास में हिस्सा लिया था, ये भी सही है। यह एक बहुपक्षीय थल सेना अभ्यास था, थल सेना नहीं, यह एक बहुपक्षीय वायु सेना अभ्यास था। तो थ्री गलत है, वन एंड टू केवल सही है, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, केंद्रीय विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा जारी राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तो शीर्ष पे रहा आंध्र प्रदेश, उसके बाद कर्नाटक, देन केरला, देन राजस्थान और देन तेलंगाना। तो इसमें से आंध्र प्रदेश सबसे ऊपर रहा, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के मिर्चा चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो बिहार के मिर्चा चावल को जीआई टैग मिला है, बिहार का राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी सांख्यिकीविद को अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा? तो वो है C R Rao, right option C होगा। 10 अप्रैल 2023 को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश की अपनी यात्रा के दौरान वाराणसी की तुल वाराणसी की तुलसी घाट जीर्णोद्धार परियोजना का शुभारंभ किया? तो युगांडा यात्रा के दौरान, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश ने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता, भारत को हरा करके, राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए संसद भवन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका डिजाइन डॉक्टर बिमल पटेल के द्वारा किया गया है, ये सही है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत इसका निर्माण टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड द्वारा किया गया है, ये भी सही है। इसके तीन मुख्य द्वार को ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार और कर्म द्वार नाम दिया गया है, ये भी सही है।
लोकसभा कक्ष में वर्तमान के 543 के बजाय 888 सीटें इसमें होंगी, जिसकी क्षमता बढ़ कर के बारह सौ बहत्तर हो जाएगी। राज्यसभा कक्ष अब 250 की मौजूदा क्षमता के विपरीत तीन सौ चौरासी संसद सदस्यों को समायोजित कर सकती है। तो इसमें से तीनों ही स्टेटमेंट सही है और हमें चूज करना है असत्य कथन। कौन सा कथन असत्य है, सही नहीं है? तो इसमें से सभी सत्य कथन है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के लिए कार्यस्थल को सुरक्षित बनाने के उद्देश्य से साहस पहल की शुरुआत की है? तो तेलंगाना ने। तेलंगाना ने राइट ऑप्शन बी होगा। तेलंगाना के गृह मंत्री ने महिलाओं के लिए कार्यस्थलों को सुरक्षित बनाने की दिशा में साहस पहल की शुरुआत की। साहस कार्यक्रम का उद्देश्य कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न का सामना करने वाली महिलाओं के लिए समर्थन पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों को मरीज फ्रेंडली बनाने के उद्देश्य से उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव द्वारा हाल ही में किस मिशन की शुरुआत की गई है? तो मिशन परिवर्तन की शुरुआत की गई है। मिशन परिवर्तन राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला वन्य जीव अस्पताल खोला जाएगा? तो मुजफ्फरपुर में। मुजफ्फरपुर वन्य अरण्य शेरपुर में बिहार का पहला वन्य जीव अस्पताल खुलेगा। वन्य जीव को रेस्क्यू के बाद पंद्रह दिन तक अस्पताल में रहकर पूरी तरह पूरी तरह स्वस्थ होने पर जंगल या अधिवास क्षेत्र में छोड़ा जाएगा। इस अस्पताल में केवल वन्य जीव का ही इलाज होगा। राइट ऑप्शन ए होगा मुजफ्फरपुर। बिहार में कृषि रोड मैप चार कब लागू किया गया? एक अप्रैल 2023 से लागू हुआ। राइट ऑप्शन ए होगा। ये लागू किया गया एक अप्रैल 2023 तक और इसकी अवधि होगी 31 मार्च 2028 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर में हिंसा की घटनाओं की जांच के लिए केंद्र सरकार द्वारा मणिपुर में हिंसा की घटनाओं के जांच के लिए किनकी अध्यक्षता में तीन सदस्यीय जांच आयोग का गठन किया गया है? तो मणिपुर में हिंसा की घटनाओं की जांच के लिए न्यायमूर्ति अजय लांबा की अध्यक्षता में एक जांच समिति का गठन किया गया है और उस समिति में उस समिति में गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति अजय लांबा सहित पूर्व आई आईएएस अधिकारी हिमांशु शेखर दास और पूर्व आईपीएस अधिकारी आलोक प्रभाकर भी शामिल हैं उसमें। तो इसमें से राइट ऑप्शन ए हो जाएगा न्यायमूर्ति अजय लांबा। तो फ्रेंड्स, ये रहा Eduteria के Test-5 के हिंदी मीडियम के क्वेश्चन का डिस्कशन। आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.